हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। Welcome to CS Centre Delhi. हम जो प्रीवियस ईयर के Question paper को सॉल्व कर रहे हैं 2019 का हम जो भी चला रहे हैं उसी को कंटिन्यू करें। आज हम बात करेंगे क्लास, सॉरी क्वेश्चन नंबर 51 से लेकर के 75 के बीच में फैन चेंज करना। तो इस कॉन्टेक्स्ट में लेकर के हम बात करेंगे। आज हम देखेंगे कौन-कौन से क्वेश्चंस हम किस लॉजिक और किस ट्रिक पे सही या गलत को आइडेंटिफाई करेंगे। यहाँ पे UPSC का क्वेश्चन है तो वहाँ पे जाहिर सी बात है level of understanding and the knowledge should be higher. और इसके लिए जब हम सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को UPSC के, तो हमारे जो थॉट्स होते हैं कम्प्लीटली जो है कि ओपन होने चाहिए, ऐसा नहीं कि इसके साथ और भी कुछ चलने चाहिए। हम ये प्रीवियस ईयर Question paper और उसके बाद फोकस 2024 25 पीछे चौबीस PT I S P C दोनों को पॉइंट ऑफ व्यू में रख के हम कर रहे हैं। इसमें आपका IAS का भी कवर होगा, PCS का भी कवर होगा, फिर इसके साथ सॉरी इस कॉन्टेक्स्ट से बात करेंगे, ठीक है। अब आते हैं हम यहाँ पे अपना कंसीडर करेंगे क्वेश्चन नंबर 51 के बारे में। पहले ये बात हम बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर 51 है, क्या कहता है, पर्टिकुलर वनरेबल ट्राइबल्स ग्रुप्स को लेकर के। जो ये ग्रुप्स है, सबसे पहले हमें इसके बारे में पता होना चाहिए। एक तरह का ऐसा ग्रुप होता है ट्राइबल्स ग्रुप में, वो एक अलग लेवल ऑफ प्रोटेक्शन इसको मिला होता है प्रेसिडेंट के द्वारा, राइट। जो ट्राइबल्स होते हैं उनको तो मिलता है, लेकिन उनके अलावा भी कुछ ऐसे होते हैं, उनके बारे में बात कर रहे हैं। ये कह रहे हैं अभी तक ये जो पाए जाते हैं इनका रेसिडेंस है जो 18 स्टेट और एक यूनियन टेरिटरी में है, इस कंसिडर कर रहे हैं। दूसरी बात स्टेटमेंट 2 क्या है, a stagnant और the declining population is one of the criteria for the determining PVTG। कह रहे हैं कि उस ट्राइबल्स को अगर आप पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल्स ग्रुप देते हैं तो उनमें से कई क्राइटेरिया होता है। उनमें से एक क्राइटेरिया ये है उनकी पॉपुलेशन जो कि स्टैग्नेंट हो गई हो, स्थिर हो गई हो, या फिर उसमें डिक्लाइन हो रहा हो। इस कंडीशन में हम उसको as a particular vulnerable tribals groups का स्टेटस दे देते हैं। आगे देखते हैं, कह रहे हैं अभी तक 95 ऑफिशियली जो कि डिक्लेयर किया गया है आज ये PVTG particular vulnerable tribals groups के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे हैं। उसके बाद कह रहे हैं कि इरुला एंड कुंडा रेड्डी ट्राइबल्स हैं are the including the list of the PVTG। अब इसके बारे में हम देखेंगे क्या कहते हैं। देखिए अब स्टेटमेंट 1 एंड 2 दोनों साथ नहीं होंगे क्योंकि ये डाटा दिया गया, इनमें से एक जो है कि आपका गलत हो सकता है, इसको जो कि हमें कंसीडर करना है। अब आइए देखते हैं कि हम 1 और 3 कहाँ पे हैं।
ऑप्शन ए में है और ऑप्शन डी में है। तो एक बात श्योर हो जाइए आपको कि option A and option D correct नहीं होंगे। दूसरी चीज़ है कि स्टेटमेंट फोर जो है कि आपका करेक्ट है, क्योंकि ये बी में भी पाया जा रहा है और सी में भी पाया जा रहा है। आपको दूसरी चीज़ दो भी सही है और क्योंकि बी और सी दोनों में पाया जा रहा है, तो स्टेटमेंट दोनों वन टू एंड फोर स्टेटमेंट जो है ये आपका करेक्ट है, ये पता हो हमें। अब आ जाते हैं थ्री एंड वन में कौन सही है कौन गलत है। इसमें देखिए ये जो है कि आपका गलत है, क्योंकि 75 <clears throat> अभी ऐसे ट्राइबल्स ग्रुप हैं जिनको pvtg का स्टेटस दिया गया है। बात समझ गए? तो इस वजह से you can say option C is a correct of the question number 51। अब इसके बाद 52 क्या कह रहा है, 52 के बारे में हम बात करेंगे कि आर्टिकल जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन में है, हमें पता है हमारा एक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है, उसमें कई आर्टिकल्स हैं, कोई सेक्शन है, कई चैप्टर हैं, कई शेड्यूल है। उनमें से आर्टिकल जो 142 है इसके बारे में बोला जा रहा है, with reference to constitution of India prohibition या the limitation या the provision content in ordinary law can't act prohibit, can't act as a prohibition the limitation to constitutional power under the article. वे कह रहा है सुप्रीम कोर्ट के पावर को कम या ज़्यादा नहीं किया जाता, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिया गया ऑर्डर जो है कि कोर्ट, अ, जो गवर्नमेंट होती है उनको मानना पड़ता है। इसमें कह रहा है जो दिया गया है स्टेटमेंट कौन सही है कौन गलत है। ये कह रहा है जो आर्टिकल 1 है, वन, अ, article142 है, ये क्या कहता है, decision taken by election commission of India discharge its duty can't be challenge any court. ये आपका गलत होगा। तो ये स्टेटमेंट अगर आप आगे ये स्टेटमेंट दो के बारे में बात कर रहे हैं, B Supreme Court of India is not constrained in the exercise of the its power by law made by the law. कह रहा है सुप्रीम कोर्ट के एक इसके पावर को कम नहीं किया जाता है, किसके द्वारा, पार्लियामेंट के द्वारा, क्योंकि जो ऑर्डर पास कर देगी उसको मानना ही पड़ता है गवर्नमेंट को। बिल्कुल सही है, तो option B would be correct. अब लेमन टर्म में हम आपको बताते हैं कि आर्टिकल 42 क्या कहता है। ये कहता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के दिमाग में आए कि नहीं ऐसा लॉ होना चाहिए, तो ये गवर्नमेंट को ऑर्डर देगी कि इस तरह का आप लॉ बनाइए। एक चीज़ और मैं आपको कंसीडर करना चाहूँगा यहाँ पे लेकर के थोड़ा सा, ठीक है, एक सेकेंड, यहाँ पे लेकर के मैं आपको कंसीडर ये करूँगा कि कैसे लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी एक दूसरे के जो है कि अलग थलग पड़े रहते हैं। हमें पता है यहाँ पे पहला देखिए हमने क्या कहा, आर्टिकल 142 ये कहता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया या जुडिशरी के पास पावर है, पावर ये है ये ऑर्डर कर सकती है, ऑर्डर किसको, लेजिस्लेशन को, लेजिस्लेशन, लेजिस्लेचर या लेजिस्लेचर यहाँ पे आपका पार्लियामेंट भी हो सकती है।
Parliament plus state legislative assembly भी हो सकती है। यहाँ पे ये कह सकती है कि भैया हम ये पावर आपको पास कर रहे हैं, आप इस पे जो है कि लॉ बनाइए, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए ट्रिपल तलाक, ट्रिपल तलाक यही होता है ना, ट्रिपल तलाक कहते हैं ना, तीन बार तलाक तलाक बोलते हैं। इस पे जब ने ऑर्डर पास किया तो पार्लियामेंट जो है कि एक लॉ बनाए, ठीक है। तो अब यही कह रहा है article142, ठीक है, ऑर्डर पास किया जाता है, ऑर्डर जुडिशरी के द्वारा, जुडिशरी के द्वारा ऑर्डर पास किया जाता है, पास करने के बाद जो है कि इस तरह के काम किए जाते हैं। कंसीडर हो गया। और दूसरी चीज़, एक चीज़ और बता दें हम आपको, यहाँ पे तीन बॉडी हैं, कंसीडर करेंगे। सबसे पहले लेजिस्लेशन, लेजिस्लेशन जिसको आप दो तरह से, सेंट्रल लेवल पे आपका पार्लियामेंट होती है, पार्लियामेंट है, एंड स्टेट लेवल पे स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली होती है, ठीक है। ये कंसीडर करेंगे, एक सेकेंड, ओके। सेकेंड लेवल पे स्टेट असेंबली होती है। अब दूसरा आते हैं एग्जीक्यूटिव, एग्जीक्यूटिव एक एग्जीक्यूटिव है और एक होता है आपका जुडिशरी। जुडिशरी आर्टिकल अगर आप 50 को पढ़ेंगे, इसमें separation of power between, between दो इन ऑर्गेनाइजेशन के बीच में, एक जुडिशरी एंड एक लेजिस्लेटिव, ठीक है, बीच में अलग-अलग है। अब जो एग्जीक्यूटिव होती है इसको कहते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्ट्री, और ये यहाँ से इन दोनों से आए हुए बना देते हैं। स्टेट लेवल पे भी होता है, राज्य लेवल पे। इनका काम क्या होता है, इम्प्लीमेंटिंग, इम्प्लीमेंटिंग द लॉ, लॉ को जो है कि ये इम्प्लीमेंट करती हैं, और इन दोनों का काम है लॉ को बनाना, लॉ मेकिंग, ठीक है, लॉ मेकिंग पावर इसके पास होती है। दूसरी बात, जुडिशरी जो होती है वॉच डॉग, वॉच डॉग होती है किसका, आपका कॉन्स्टिट्यूशन का। कॉन्स्टिट्यूशन मतलब ये जो लॉ यहाँ पे बनाया जा रहा है, बात समझिए, ये जो लॉ यहाँ पे बनाया गया है वो कितना वैलिड है, वैलिडिटी वैलिडिटी के बारे में बात करेंगे यहाँ से, ऐसा तो नहीं कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेशन कर रही है, इस कंसीडर करेंगे। अब आइए देखते हैं, हमने बता दिया कि कौन सा स्टेटमेंट आपका सही होगा, सी जो कि सही होगा, हम कॉन्टेक्स्ट में बात किए हैं। क्वेश्चन नंबर 53 के with reference to, with reference to legislative assembly of a state in India consider legislative assembly in the state के बारे में बात करें, करें governor make the customary address to member of house at the commence of the session, first session, ठीक है। When the state does not have any particular rule on the particular matter पे, तो ये क्या करती, फॉलो किसका करती, लोकसभा का। अब अब डिटेल में आप समझिए कि दोनों स्टेटमेंट कैसे सही या गलत हैं। ये कह रहा है, यहाँ पे कंसीडर करेंगे गवर्नर को लेके, ये कह रहा है कि जो गवर्नर होता है, यहाँ पे कलर चेंज करूँगा मैं, गवर्नर ये क्या करता है, फर्स्ट एवरी ईयर, एवरी ईयर प्रत्येक साल, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ प्रत्येक, प्रत्येक वर्ष होगा, ठीक है, प्रत्येक वर्ष का फर्स्ट सेशन एंड, ठीक है, प्रत्येक ईयर का, ठीक है, एवरी या प्रत्येक ईयर का हो गया यहाँ पे, और first session, first session of newly elected, elected government का जब सेशन होगा और इसका, तो दोनों को, ठीक है, एड्रेस करता है। एड्रेस का मतलब ये हो गया उसको जो है कि इस तरह से मतलब उनको संदेश देता है कुछ अपने से लेकर के गवर्नमेंट को जो चुने हुए आते हैं। प्रत्येक ईयर होता है और प्रत्येक न्यूली इलेक्टेड गवर्नमेंट ये स्टेट में गवर्नर करता है। दूसरी चीज कह रहे हैं स्टेटमेंट जो दूसरा यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे when the state assembly does not have any particular law on the matter would be follow the Lok Sabha procedure. कह रहे हैं कि सपोज करिए यूपी है, उत्तर प्रदेश ले लीजिए या फिर आप केरला लीजिए, आप समझिए ये चाहती है कि हम एक लॉ बनाएँ, लॉ बना, लॉ बनाए या फिर कोई कानून बनाए, किस पे, जो आम होता है।
आम का पेड़, उसकी कटाई ना की जाए। अभी तक लॉ नहीं, स्टेट ने नहीं बनाया है, और ये चाहता है कि तुरंत इस पे जो कि कानून बनाए, और यूपी या केरला में ऐसा कोई लॉ नहीं, तो ये क्या करेगी, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या यूनियन गवर्नमेंट ने इस पे लॉ बना सक बना बना रखी है ऑलरेडी, पहले ही बना रखी है कि आम का पेड़ किसी भी परिस्थिति में नहीं काटा जा सकता। तो अगर इसके पास कोई कानून नहीं तो ये क्या करेगी, इसके कानून को फॉलो करेगी, इसके आधार पे ये कह देगी जो मैंगोज होता है उनकी पेड़ की कटाई किसी भी परिस्थिति में नहीं हो सकती। किसका फॉलो किया है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो रूल है। तो दोनों स्टेटमेंट सही है, इस बात को कंसीडर हमें करना चाहिए। भैया ये स्टेटमेंट दोनों जो है कि आपके सही है। एक सेकेंड, यहाँ पे वही कह रहा है कि गवर्नर एवरी सेशन में से जो कि ईयर का एड्रेस करता है, जी हाँ, कानून नहीं है राज्य में तो वो लोकसभा का जो है कि कानून है वहाँ का फॉलो करेगा। तो दोनों स्टेटमेंट सही है, तो option C would be correct. And question number हमारा चलेगा आपका 54। क्या रहा है, United Nation Convention against Corruption has a protocol against the smuggling of the migrant by the land, sea and air. जो माइग्रेंट लोग होते हैं एक देश, एक कंट्री से दूसरे कंट्री में भागते हैं। देखिए यहाँ पे कोई वर्ड्स आएंगे, आपको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ migration, migration, emigration, migration and emigration. यहाँ पे माइग्रेशन का मतलब ये होता है, यह भी हो सकता है और यह भी हो सकता है। ज़्यादा चैलेंजेस समझने वाली बात है इमिग्रेशन और माइग्रेशन। इमिग्रेशन का मतलब एंट्री, ठीक है, एग्जिट। अब देखिए कैसे, अब समझिए कोई व्यक्ति है, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, कोई व्यक्ति है और वो पटना, ये स्पेलिंग होती है या फिर ये होता है, ये होता है नीचे वाला, पटना से कोई कहाँ पे जा रहा है, दिल्ली में, ठीक है, यहाँ पे लिख दे रहे हैं दिल्ली में जाता है। अब देखिए क्या होता है, अब यहाँ पे ये एंट्री जो कर रही है, एंट्री कहाँ पे कर रहा है, यहाँ और एग्जिट कहाँ से हो रहा है? पटना से। तो एक ही व्यक्ति जो पटना का है, जैसे मान लीजिए श्याम है, पटना के लिए एग्जिट इमिग्रेशन होगा और दिल्ली के लिए आपका एंट्री इमिग्रेशन होगा। अब इससे क्या होगा? इससे आपका पॉपुलेशन इंक्रीज होगी तो आप प्लस लगाएंगे, और इससे क्या होगा? डिक्रीज होगी, माइनस लगाएं। पटना में जनसंख्या घटेगी, दिल्ली में बढ़ेगी। That's is the major points of this. बात समझ गए? तो यही कंसेप्ट है यहाँ पे। ये कह रहे हैं कि जो United Nation Convention against corruption लिखा गया है, ये protocol against smuggling migrant by the land, sea and air. चलिए ठीक है। UN convention on the against corruption यहाँ पे फिर दिया है, ये first legally binding global anti corruption और इंस्ट्रूमेंट। तीसरा स्टेटमेंट हाईलाइटेड, ये highlight United Nation Convention against the transboundary organized crime is the inclusion of the specific chapter aimed returning asset to their rightful owner from the who has been taken illicit. ये कह रहे हैं कन्वेंशन बना हुआ है। अब इसका ये काम है कि कोई अगर इलीगल तरीके से किसी की प्रॉपर्टी हड़प लिया तो उसको लौटाया जाए। ये तो पॉसिबल होगा नहीं। अगर आगे देखते हैं क्या होता है। ये कह रहे हैं United Nation Convention, United Nation official on the drugs and the crime is mandated by its member states assistant in the implementation of the both इस कॉन्टेक्स्ट को लेकर के। तो आपको देखिए कंसीडर क्या करना है। स्टेटमेंट थ्री में ज़्यादा हाई थिंकिंग या फिर इस तरह का हाइपोथेटिकल टाइप ऑफ किया, तो तीन जहाँ जहाँ पे हम उसको एलिमिनेट करते हैं पहले। अब आपको कंसीडर करना है क्वेश्चन नंबर 54 में कौन सा स्टेटमेंट सही हो सकता है। हमने कहा कि तीन बहुत ज़्यादा हाइपोथेटिकल लग रहा है कि भाई आप कोई चीज़ चोरी हुई है, अब ये पता भी नहीं कि आप कैसे किसकी चोरी हो करके पकड़े हैं, आप उसको कैसे जो रियल ऑनर है उसको ट्रांसफ़र करेंगे। तो that's why statement three is incorrect. तो आप कह सकते हो कि option C would be correct. फिर उसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो ये कह रहे हैं इंडियन फॉरेस्ट एक्ट 1927, इसने ये कहा है कि जो ड्वेलर हैं, फॉरेस्ट ड्वेलर होते हैं, जो जंगलों में अपने जीवन यापन बिताते हैं, वो कह रहे हैं कि right to fell the bamboo growing grown in the forest area. जो आपका इंडियन फॉरेस्ट एक्ट है 1927, ये फॉरेस्ट ड्वेलर को, जो जंगल में लोग रहते हैं, उनको ये अधिकार देता है कि आप जंगल में बम्बू की खेती कर सकते हो। बम्बू मतलब बांस का जो होता है, ठीक है, इसका से कंसीडर करना है। अब दूसरा स्टेटमेंट देखते हैं क्या कहता है।
आज पर scheduled tribals and the other traditional forest dweller recognition of forest right act 2006, bamboo is a minor forest product. Scheduled tribes and other मतलब वही एक्ट 2006 वाला जिसको फॉरेस्ट राइट एक्ट के नाम से भी जानते हैं, the allow the ownership of the minor forest producer the dweller. इसमें से पूछ रहा है कौन सही है कौन गलत है, तो आपको कंसीडर इसमें से करना है कि कौन सही होगा कौन गलत होगा। एक सेकंड के लिए आप पॉज करिए वीडियो, फिर उसको बताइए कौन सही है कौन गलत है। क्वेश्चन नंबर 55 के बारे में बात कर रहे हैं, तो इसमें आप कंसीडर ये करेंगे 1 एंड 3 वुड बी करेक्ट। जो ये वाला स्टेटमेंट दिया गया है तो राइट तो फीलिंग ये नहीं है, ठीक है। ये आपका फॉरेस्ट राइट एक्ट जो है 2006 उसमें दिया गया, ना कि इसमें दिया गया है, ठीक है। तो इस वजह से जो कि ये गलत है। हमने कई बार कहा है अगर ऐसा कोई कानून आए कि कहा कहे कि इसमें है या उसमें है तो वो आपका 90% गलत होता है। अब इसमें यह है शादी करने का आपका अधिकार क्या है, सीधी भाषा में अगर हम बात करें तो हमारा बेयर एक्ट दे देना। तो सीधी भाषा में बात करें कि अगर आपको शादी करना है तो किससे करना है, तो ये आपका पर्सनल, पर्सनल या इंडिविजुअल, इंडिविजुअल ऐसा मैटर होता है। तो ये आपका 21 में आता है, जिसको कहते हैं राइट टू प्राइवेसी को कंसीडर करने के लिए। दूसरी चीज़ यह भी हमें पता होना चाहिए, आर्टिकल 19 क्या कहता है। आर्टिकल 19 राइट टू एक्सप्रेशन की बात करता है, आपके पास अधिकार है, बोल सकते हैं, कह सकते हैं, ठीक है, असेंबली ऑर्गेनाइज करवा सकते हो। और इसमें आप देखेंगे आपको 6 तरह का राइट्स मिलता है। कितने तरह की राइट्स मिलती है? 6 तरीके की, जो कि आपको राइट जो कि आपका आर्टिकल 19 में जो कि मेंशन किया गया। जैसे इसमें स्पीच एक्सप्रेशन की बात की जाती है, पीसफुली असेंबली ऑर्गेनाइज करने की बात करती है, लेकिन विदाउट कोई हलवा हथियार नहीं होना चाहिए। तीसरा है फॉर द एसोसिएशन यूनियन बनाने का, ऑर्गेनाइजेशन बनाने का आपका अधिकार है। फिर उसके बाद आप फ्रीली थॉटफुल बोलने का अधिकार है, और उसके बाद किसी कंट्री के किसी भी पार्ट में आप जा कर के सेटल्ड हो सकते हो। अगर आपको कंट्री के अंदर कहीं भी जा कर के बैठना है, घर बनाना, तो आप कर सकते हो। आर्टिकल आपका 19 में आता। उसके बाद आर्टिकल हम 25 के बारे में बात करेंगे, क्योंकि जब ये आ गया है मैटर तो हम आर्टिकल 25 भी बात कर लेते हैं कि आर्टिकल 25 क्या कह रहा। Freedom of the conscience, the free profession, practice, propagation the religious. Religious से मैटर ये है कि आप, ठीक है, रिलीजियस।
जिस रिलीजियस से आप बिलोंग करते हैं उसको आप बढ़ा चक सकते हो, उसका प्रचार कर सकते हो। दूसरी चीज़ आर्टिकल 19, जो मिनॉरिटी लोग हैं, मिनॉरिटी लोग हैं वो अपने एजुकेशन को, ठीक है, इस्टेब्लिश कर सकते हैं, उसको प्रमोट भी कर सकते हैं। That's called the article 29। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर 57 में चलते हैं। कह रहे हैं consider the following statement. According to Indian patent act, biological pro biological a biological process to create a seed can be patent. हम देखिए, अगर बायोलॉजिकल प्रोसेस से आप कोई सीड प्रोड्यूस करते हो उसको आप पेटेंट करवा सकते हो या नहीं करवा सकते हो according to Indian patent act के द्वारा। अब इंडिया में कह रहा है कि कोई इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी अपीलिट बोर्ड नहीं है, ऐसा हो ही नहीं सकता। आप इस स्टेटमेंट को पहले ही गलत करिए। अब देखिए दो कहाँ पे दिया गया, स्टेटमेंट वैसे ही गलत हो जाएगा। तो बी और सी नहीं होगा, बी और डी नहीं होगा। अब देखिए तीन तो सही है, not eligible the patent in India. अब ये कह रहा है कि 57 में बताइए कौन सा पहला सही है या नहीं है, तो 57 को आपको कंसीडर करना पड़ेगा कि सही है या नहीं है। तो आपको देखिए ऐसा नहीं है कि कोई अगर बायोलॉजिकल प्रोसेस से आप कोई प्रोड्यूस करते हो उसको जो है कि आप पेटेंट ले को नहीं समझे, तो आप ऑप्शन सी स्टेटमेंट 3 बस आपको गलत है जो कि है। और दूसरी चीज़, हमारे पास इंटेलेक्चुअल ऐसा नहीं कि नहीं है, हमारे पास बोर्ड है जिसको कहते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी अपीलेट बोर्ड। बात समझ गए। अब आते हैं क्या क्वेश्चन नंबर 58 की बात करेंगे। कह रहे हैं consider the following statement, environment protection act 1987 empower government of India. देखिए सबसे पहले तो सवाल आपको एक यही मिल जाता है, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट कब पास किया गया था? कब पास किया गया था? 1987 में, पहली चीज़। दूसरी चीज़, environment protection sorry wild life protection act 1972 के बारे में हम कंसीडर करेंगे, क्या ये बोला जाता है। State requirement of the public participation in the process of the environmental protection and the procedure in the matter in which it's thought. वे कह रहे हैं state requirement of the public participate in the process of the environmental protection and the procurement and manner in which sort. उसके बाद है lay down standard for the emission discharge environmental pollution. ये तो सही लग रहा है। इसमें अगर ए स्टेटमेंट में देखेंगे तो कहीं ना कहीं कंट्रोवर्सी है, हो सकता है इसमें बोला है या नहीं बोला है। इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन, इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन की बात कर रहे हैं तो आपको देखिए एक मिनट पॉज करिएगा वीडियो और फिर उसमें कंसीडर करिए कौन सा स्टेटमेंट आपका सही हो सकता है। ठीक है, ये आपका स्टेटमेंट जैसे बात करते हैं तो ये आपका वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 एंड उसके बाद है आपका एक वाटर कन्वेंशन उसमें जो कि आता है, तो ये आपका इस लॉ से नहीं, तो आप ऑप्शन सी का आप जो कि करेक्ट कर सकते हो।
फिर उसके बाद 59 as per the solid waste management rule ninety, uh, 2016 कह रहा है, इसके अनुसार which of the following statement correct है। 2016 के एक्ट के आधार पे कौन सा स्टेटमेंट जो है कि सही है, इसको जो कि कंसीडर कर रहा है। Waste generator, waste generator has the segregate five category. अब कौन से फाइव कैटेगरी आपको, आपके घर में देखिए कितने तरह के कंटेनर पड़े होते हैं, दो तरह के या तीन तरह के। एक होता है गीले कूड़े के लिए, एक सूखा कपड़े सूखे के लिए होता है। दूसरी चीज़ है फाइव कैटेगरी में कह रहा है। अगले बाद है rules are applicable to notified urban local body, notified town, all industrial township only. ये भी आप सही नहीं मानेंगे। 59 में C, rule provide for the exact elaborate criteria for the identification of site for the landfill and the waste proceeding को। उसके बाद 59 में आप बात करेंगे ऑप्शन डी की बात करेंगे कि इसमें कौन सा सही है। ये जब मैंडेटरी है, ये कह रहा है कि ये मैंडेटरी बना देता, मैंडेटरी कुछ नहीं होता है, एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में नहीं लेकर के जा रहा, बहुत हाइपोथेटिकल है। तो रूल जो कि आपका जो सी है वो सही बता रहा है, कह रहा है rule provide provide for the exact elaboration criteria for the identification of the state for the landfill and the waste processing facility. Option C would be correct. Question number 16 की बात करें, as per industrial employment standing order central government central amendment rule 2018 के बारे में पूछ रहा है। ये कह रहा है कि ये क्या कर रहा है, इंडस्ट्रियल employment, employment की बात कर रहा है। ये कह रहे हैं कि अब अगर ये रूल अप्लाई कर दिया जाएगा तो फिक्स टर्म employment या एम्प्लॉयमेंट कितने दिनों का employment आपको दिया जाएगा, और ये आसान हो जाएगा कि जो एम्प्लॉय में काम कर रहे हैं फर्म में उनको जो कि निकाल के फेंका जाएगा। जैसे मान लीजिए ये लॉ कह रहा है कि हम 360 दिन में से 365 दिनों में से 64 दिनों में 100 डे की रोजगार देंगे, उसके बाद नहीं देंगे, तो ये ऑटोमेटिक निकाल करके फेंक सकता है ना, तो ये आपका जो कि सही होगा। उसके बाद no notice of the termination of the employee shall be necessary in the case of the temporary worker के बारे में बात कर रहे हैं। तो इसके लिए अगर हम बात करते हैं तो ये कहीं ना कहीं आपका स्टेटमेंट दोनों, जब आपको भाई पता है कि हम 365 दिन में 100 दिन करेंगे तो, तो ऑटोमेटिक निकल जाएगा ना, उसको नोटिफिकेशन की क्या ज़रूरत है, ऑटोमेटिक वहाँ निकल जाए, तो आप कह सकते हो C, option C would be correct. Question number 61 की बात करेंगे अब हम।
61 में कह रहा है service area approach, service area approach, service का मतलब सेवा हो गया, एरिया का मतलब क्षेत्र हो गया, अप्रोच का मतलब ये हो गया पहुंचना। और ये किस स्कीम के अंतर्गत काम करता है? तो ये आप लेड बैंक का स्कीम के अंतर्गत 1989 में इम्प्लीमेंट किया गया था। और इनका ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव ये है जो रूरल या जो ग्रामीण क्षेत्र है वहाँ पे वित्त प्रोवाइड करना, पैसे प्रोवाइड करवाना और उसके साथ वहाँ का डेवलपमेंट या फिर विकास लाने की बात की जाएगी रूरल एरिया में फाइनेंशियल के थ्रू। क्वेश्चन नंबर 62 क्या कह रहा है, manage the minor mineral in India. Minor mineral जो है इंडिया में उसको मैनेज करने के कॉन्टेक्स्ट में क्या सही है क्या गलत है, इस कॉन्टेक्स्ट में बात करना है। ये कह रहा है सैंड ये minor mineral according to the prevailing law in the country. कह रहा है जो सैंड होता है, बालू होता है, एक इंडिया में जो कि माइनर प्रोडक्ट है। दूसरी बात है state have a power to grant mining lease of the of minor mineral but power regarding the formation of the rule, rule जो है कि बनाने के लिए जो शक्ति दी गई है माइनर प्रोडक्ट के लिए, आप जो है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए। राज्य सरकार के पास पावर है कि ये फ्रेम कर सकती है इलीगल माइनिंग को रोकने के लिए। अब इन स्टेटमेंट में आपको करेक्ट जो है कि सेलेक्ट करना है कौन करेक्ट है। तो ये जो दिया गया है यहाँ पे कि स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर है कि वो माइनिंग को ग्रांट देगी, तो ये स्टेटमेंट को आप गलत मांगेंगे। तो option A is a correct है, ये हमें कंसीडर करना है। क्वेश्चन नंबर 63 की बात करें, most of the India external डेप्ट जो गवर्नमेंट का है, all of India external डेप्ट इन डॉलर। तो अब देखिए यहाँ पे तो पूरी तरह से दोनों स्टेटमेंट बहुत हाइपोथेटिकल है, ऐसा पॉसिबल है ही नहीं कि सभी लेन देन जो है कि आपका केवल डॉलर में ही किया जाए, ठीक है। और दूसरी ये भी चीज़ है, ऐसा भी नहीं है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो बाहर के लोन लिया गया है वो गवर्नमेंट का है। तो इस वजह से आपको अगर सेलेक्ट करना होगा 63 का स्टेटमेंट कौन सा होगा, आप कह सकते हो सी, ठीक है। गर्मी बहुत पड़ रही है। उसके बाद 64 की बात कर रहे हैं, इनमें कह रहे हैं कि कौन सा ऐसा जो दिया गया advance deposit investment money call at call and all, इनमें से कौन सा गवर्नमेंट का असेट नहीं है, जो डिपॉजिट है, ये जो है कि गवर्नमेंट का बैंक का जो है कि ये असेट नहीं है, लाइबिलिटी है। क्या है?
लाइबिलिटी है। ओके, इस चीज़ को हमें कंसीडर करना है किसी भी हालत में। गवर्नमेंट या फिर जो बोल सकते हैं हम, जो बैंक्स होती हैं, बैंक, बैंक को बैंक ही बोलते हैं हिंदी, इनके दो तरह की पैसे होते हैं। एक होती है आपकी लाइबिलिटी, दूसरा होता है आपका असेट होता है। जैसे फादर के लिए जो डॉटर होती है वो लाइबिलिटी होती है और सन जो होता है फादर के लिए असेट होता है। मीन्स इसका मतलब ये है कि जो डॉटर है उसको आपको दहेज इकट्ठा करना पड़ेगा, नौकरी लग गई तो ससुराल भी चली जाएगी, आपको एक रुपया नहीं मिलेगा। बेटा है इसमें इसको दहेज मिलेगा, जॉब करेगा तो पैसा भी मिलेगा, असेट। वैसे ही बैंक की लाइबिलिटी होती है, मतलब उसको रिटर्न करना पड़ता है, असेट में उसमें रिटर्न मिलता है, रिटर्न रिटर्न, ठीक है, वापस मिलता है। इसको कंसीडर करना है आपको लेके। इज दैट क्लियर? अब आगे आते हैं, हम बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर 65 कह रहा है कि in the context of India, तो इस वजह से देखिए इसमें 64 में डी आपका ऑप्शन सही होगा। एक सेकेंड, ओके ओके। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 65 की बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर 65 कह रहा है in the context of in India, Bharat के कॉन्टेक्स्ट में एक कौन सा ऐसा फैक्टर या कंट्रीब्यूटर ऐसा है जो रिड्यूस करता है इंडिया की रुपीज क्राइसिस को बचाने के लिए। पैसे की क्राइसिस को, संकट को बचाने के लिए कौन सा इसमें काम नहीं कर सकता। अब देखिए, तो foreign currency earning Indian IT sector, बिल्कुल ये सही है। इंक्रीज गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर ये नहीं करता, और तो ये तो और बढ़ा देगा। Remittance from the India, 1 and 3 कहीं दिया है तो आप उसको टिक कर सकते हो। Option B would be correct. सबसे पहले ये पता होना चाहिए करेंसी क्राइसिस क्या होती है। कौन सा क्वेश्चन नंबर था यहाँ पे? 65। क्वेश्चन नंबर 65 में वो कह रहा है करेंसी क्राइसिस की बात कर रहा है। करेंसी क्राइसिस में ये है आपका जो फॉरेन एक्सचेंज का सिस्टम होता है या फिर जो इंडियन रुपीज होती है, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ एक सेकेंड, जो इंडियन रुपीज है इसको कैसे, इसकी वैल्यू को, वैल्यू को बढ़ाया जाए। तो ये है कि एक कॉम्पिटिटिवनेस इसका प्रतिस्पर्धात्मक बनना चाहिए, कॉम्पिटेटिव बनना चाहिए, कॉम्पिटेटिव होना चाहिए। That's why you can say ये वैल्यू होनी चाहिए। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर 66 पे चलते हैं। क्या कहता है इनमें, कह रहा है कि ऐसा कौन सा कमेटी है, बात समझ रहे हो? एक सेकेंड, थोड़ा सा हमें बैठने का वो दे दीजिए, बैठ लेते हैं हम भी थोड़ा सा, आप लोग भी बैठे हो। अबे देखिए ये कह रहे हैं, इस स्टेटमेंट में देखिए ये कह रहे हैं कि जो गवर्नर होता है उसके अपॉइंटमेंट के लिए, ठीक है, उसके अपॉइंटमेंट के लिए ऐसी कौन सी कमेटी जो यहाँ पे दी गई है, उसने कहा कि जब गवर्नर का अपॉइंटमेंट होगा तो वो उस स्टेट का नहीं होना चाहिए, आउटसाइडर होना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए यूपी में, एक सेकेंड, यूपी में कौन है गवर्नर? आनंदीबेन पटेल हैं। वो कहाँ की हैं? गुजरात उनका डोमेस्टिक स्टेट्स है, लेकिन वो गवर्नर कहाँ की हैं? उत्तर प्रदेश की। वो यूपी की बन सकती हैं लेकिन गुजरात की नहीं बन सकती। तो ये कह रहा है कि ये वाला जो प्रोविजन लाया गया कौन से कमेटी के द्वारा लाया गया, तो इसमें आप कह सकते हो सरकारिया कमीशन 1983। एक चीज़ और मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे, यहाँ पे ये बता रहा हूँ कि कॉन्स्टिट्यूशन में दो एलिजिबिलिटी लिखी गई है, एज की बोली गई है कॉन्स्टिट्यूशन में, जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें दो ही एलिजिबिलिटी लिखी गई है, सिटीजन होना चाहिए और एज की बात करें हैं। लेकिन जो कमेटी है, जो कमेटी बनी है उसने भी, जो सरकारिया कमेटी दो प्रोविजन लाया, उसने दो प्रोविजन लाया, उनमें से एक प्रोविजन ये है, एक सेकेंड, उसमें से एक प्रोविजन ये लिखा गया है, पहली बार जब अपॉइंटमेंट किया जाएगा तो सीएम से कंसल्ट किया जाएगा, कंसल्ट किया जाएगा। दूसरा, ये आउटसाइडर होना चाहिए, आउटसाइडर होना चाहिए, ठीक है। आउटसाइडर का मतलब जिस स्टेट का है उस स्टेट का जो कि गवर्नर नहीं बन सकता। ये बात हो गई। तो कौन सी कमेटी बनाई गई थी? सरकारिया कमेटी के सजेशन पे लाया गया। अब क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे चलते हैं। ये भी कमेटी दी गई है, first A R C report, administrative reform commission, Rajamannar committee 1969, national commission to review, ये सभी चीज़ें आपको यहाँ पे बताई गई हैं, ठीक है। इस चीज़ को हमें कंसीडर करना है। कोई अगर डाउट हो तो आप पूछ सकते हो। अभी तक आपके लिए मैं आधा सेकेंड जो है कि पॉज कर रहा हूँ अपने लेक्चर को। ऑनलाइन में कमेंट बॉक्स में ज़रूर डाल करके बताएंगे। ओके ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आप क्वेश्चन नंबर 68 कह रहा है, इनमें कौन सा ऐसा जो शब्द लिखा गया है कि जो issue registered foreign portfolio investment overseas investor who want to part of the Indian stock market without registering. जैसे यहाँ पे लिखा है certificate, deposit, commercial paper, participatory note, promissory note and participatory note. Participatory note को पी नोट्स के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। इसमें कह रहा है कि अगर मान लीजिए डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका से इन्वेस्ट करते हैं इंडिया में, वो रजिस्टर्ड है इंडिया के शेयर मार्केट का कैपिटल मार्केट में, और उन्हीं का एक जानने वाला लगा सगा कहता है भैया हमें भी जो कि इंडिया के मार्केट में इन्वेस्ट करना है, लेकिन हम रजिस्टर नहीं होना चाहते हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप कहेंगे कोई दिक्कत नहीं, आप हमारे थ्रू इन्वेस्ट कर दीजिए, हम सरकार को बता देंगे। और वो इन्वेस्ट करते हैं। जब सरकार, भारत सरकार पूछती है भैया ये कैस, किसका पैसा, तो कहते हैं कि फलाने का है, वो हमारे थ्रू इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। तो भारत सरकार कहेगी चलिए अच्छा ठीक है आइए आप। तो उसको क्या बोला जाता है? पार्टिसिपेटरी नोट्स, और short form P notes. Option D would be correct. Question number 69, 68, as per law compensatory afforestation fund management and planning authority exist at both level, national and state. That is good. People participation is a mandatory, is a compens in the compensatory forest management carry out under Compensatory Forestation Act 2000.
16। अब इसमें देखिए कौन सा स्टेटमेंट आपका सही हो सकता है। क्वेश्चन नंबर 68 में देखेंगे कौन सही है कौन गलत है। तो जो यहाँ पे दिया गया कि मैंडेटरी है, अंडर इसके आता है, ये आपका गलत है। ये जो है कि स्टेटमेंट पहला जो कि सही है, एग्जिस्ट है, जो रेगुलेटरी अथॉरिटी है ये दोनों लेवल पे पाई जाती है। आइए उसके बाद क्वेश्चन नंबर 69 पे, in India which of the following are review independent regulatory in a sector like telecommunication, insurance and electricity. कह रहा है शॉर्ट एकदम ब्रीफ में देखिए, इनमें से कौन सी जो कमेटी दी गई है ऑर्गेनाइजेशन, जैसे ad hoc committee setup by parliament, parliament department, depart, parliamentary department related standing committee, finace commission, financial sector legislative reform commission and niti ayog. इनमें कौन सा है जो टेलीकम्युनिकेशन, इंश्योरेंस, इलेक्ट्रिसिटी को जो कि रेगुलेट करता है उस सेक्टर को। सबसे पहले आप देखेंगे जो finace commission है इसका काम क्या है, फाइनेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर और स्टेट के बीच में करते हैं, राइट। पहला चीज़ यहाँ पे हो जाती है, ये तो आपका गलत है। दूसरा, niti ayog एक थिंक टैंक है जो ये काम करती है, क्या है, तो थ्री एंड फाइव होगा ही नहीं, थ्री थ्री फाइव क्या बचा, ठीक है, ये बात समझ गए। तो क्वेश्चन नंबर 69 का जो ए है ये जो है कि आपका सही होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 70 की बात कर रहे हैं। 70 कह रहा है इंडिया से 5 ईयर प्लान के बारे में पूछ रहा है। Second 5 year plan, fourth and fifth 5 year plan के बारे में कह रहा है कि कौन सही है कौन गलत, ठीक है। तो इसमें आप पहले सेकेंड जो है ये determine threshold sub institution of basic and capital good industry, ये बिल्कुल सही है। थर्ड फोर्थ क्या कहता है, objective correcting the earlier trend increase concentration economic power and wealth. 1 and 2 correct है, इस वजह से option A would be correct, पहला नहीं होगा, थर्ड नहीं होगा, ये गलत है। 5 ईयर प्लान में timing the financial sector included integrated part of, ये आपका फोर्थ का ही पार्ट पड़ जाता है। क्वेश्चन नंबर 71 की बात करेंगे। 71 में क्या कह रहा है, I I B, A I I B Asia infrastructure investment bank के बारे में कह रहा है। कह रहा है इसमें 80 से ऊपर जो किसके मेंबर है, फ्लेक्सिबिलिटी है, बिल्कुल सही है। अब इसके बाद और एक सेकेंड, ओके, अब सही रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये कह रहा है कि जो ए आई आई बी है इसमें 80 से ऊपर जो है कि इसके सदस्य, बिल्कुल सही है। दूसरा कह रहा है इंडिया सबसे लार्जेस्ट शेयर होल्डर, ऐसा संभव नहीं है कि बहुत से ऑर्गेनाइजेशन में अच्छी इसकी जो है कि पोजीशन है इंडिया का, बट इसका यह मतलब नहीं है कि ए आई आई बी में सबसे ज़्यादा स्टेक होल्डर है, इसमें सबसे ज़्यादा स्टेक होल्डर आपका चाइना पड़ जाता है, ठीक है। तो आपका स्टेटमेंट 2 इज अ इनकरेक्ट बोला है। अब देखिए तो 2 यहाँ पे दिया बी और डी में, तो ये गलत होगा, ठीक है। तो अब देखिए 3 सही है कि गलत है। ये कह रहा है कि ए आई बी में एशिया के बाहर के कंट्री मेंबर नहीं होते या नहीं है, ये गलत है। ये नाम एशिया तो पड़ा है बट इसके बाहर के भी लोग प्रॉफिट कमाने के लिए इसका मेंबर बन जाते हैं। तो that's why you can say option A is a correct because of the more than 80 member in the A I I B में, but member come from the across world and India have not a largest share holder in the A I I B में। ओके, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 72 की बात करेंगे। What was the purpose of the inter creditor agreement signed by Indian bank financial instrument के बारे में। देखिए आप एनपीए का नाम सुना होगा, एनपीए नॉन परफॉर्मेंस असेट के बारे में, मतलब सरकार ने या बैंक ने बिजनेसमैन को पैसे दे दिया, पैसा वो परफॉर्म नहीं करा, दैट इज कॉल एनपीए। अगर 90 दिन के बाद उनको रिटर्न नहीं मिल रहा पैसा तो that is call NPA, non performance asset के बारे में पूछ रहा है। इनमें एक अग्रीमेंट बना हुआ था इंडियन बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के बीच में एनपीए को लेकर। इसमें यह कहा गया था जो 50 करोड़ से ऊपर के प्रॉपर्टी की लेन देन एनपीए के रूप में हो गई है उसको inter creditor agreement के थ्रू एक्सचेंज किया जाएगा, सॉल्व किया जाएगा। इसके बाद आगे आते हैं, कह रहे हैं चे 73 की बात कर रहे हैं। Chairman of the public sector bank का अपॉइंटमेंट या सिलेक्शन कैसे होता है? तो ये ट्रिपल बी जो मिशन इंद्रधनुष बनाया गया था गवर्नमेंट के द्वारा, उसके द्वारा बनाया गया, लेकिन अब ये चेंज कर दिया गया है। Triple B bank of bank board bureau, ये आप इनका अपॉइंटमेंट नहीं करते, इसका नाम चेंज कर दिया। आप कमेंट बॉक्स में जरूर डालेंगे कि ये है क्या। क्वेश्चन नंबर 74 की बात करेंगे।
कह रहे हैं कि petroleum and natural gas regulatory body is the first regulatory body establish by government of India. ऐसे स्टेटमेंट, स्टेटमेंट है, पहला है, दूसरा ही है, तो ये आपका गलत ही होगा। नेक्स्ट है second statement, one of the task of PNGRB is ensure competitive market for gas. Okay, appeal against the decision period before the appellate tribunal board. अब स्टेटमेंट वन गलत बता देंगे तो बी ही तो बच रहा है, आगे पढ़ने की जरूरत हमें नहीं होगी। Is that clear? And question number 75, last question of the day की बात करेंगे। अब देखिए ऐसे स्टेटमेंट भी आ जाए ना कि L T E V O L T E क्या है, तो ये एक दूसरे का, इसका फीचर्स इसमें डाल दिए, इसका फीचर इसमें डाल देते हैं, ठीक है। ऐसे स्टेटमेंट आया तो आप जो है कि उसको 90% कर-, इनकरेक्ट मान करके चलिए। ये कह रहा है कि longterm evolution and voice over longterm evolution के बीच में डिफरेंसेस क्या क्या है, ठीक है, ओनली डाटा, तो इसमें आप दोनों बोलेंगे, दोनों गलत है, राइट। तो ये हमारा था 2019 का प्रीवियस ईयर Question paper। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग ज़रूर इसको कंसीडर करेंगे। आगे कोई क्वेरी होगी तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में डालेंगे, हम उसको कंसीडर ज़रूर करेंगे। आज के लेक्चर में इतना ही, तब तक के लिए thank you for the discussion.